पूरे दिन लगी रहेगी चंद्रमाद पूर्वा साढ़ा नक्षत्र में पूरे दिन रातरी साढ़े नौ बजे तक चलते रहेंगे जिसके नक्षत्र स्वामी शुक्रदेव हैं आज के जन्मे जातक सुन्दर, सुखी, शांत, प्रभृत्ती वाले, भागिशाली और लोगप्री होते हैं ये नम्र, इमानदार, न्याएप्री, समेधन सील और दूसरों से प्रेम करने वाले होते हैं ऐसे जातक आशावादी, सहंसील, ब्यवहारिक, आधनिक वस्तूनों का उपयोग करने वाले, घनिष्ट मित्रों से युक्त, सामाजिक और सम्मान पाने वाले भी होते हैं यदि सहयोगी लगर रहा ब्रिहस्पती और सुक्र की स्थिती अनकूल रही तो पूल सफल होंगे चंद्रमा आज भी धनू राशी में ही चलते रहेंगे जिसके राशी स्वामी ब्रिहस्पती देव है और चंद्रमा सनी की यूती आज भी धनू रासी में ही वनी रहेगी चंद्ग्रहन के संदर्व में कुछ जानकारी पहले सही बताना चाहते हैं यह चंद्ग्रहन 27 जुलाई की रात्री 10 बचकर 15 मिनट से प्रारंब होगा ग्रहन का मध्य रात्री 12 बचकर 12 मिनट तक ग्रहन का मोक्ष रात्री 12 बचकर 10 मिनट पर होगा ग्रहन का असपर्स मध्य और मोक्ष पूरे भारत में दिखाई पड़ेगा इस ग्रहन की अवधी 3 गंटे 55 मिनट की बनी रहेगी इस ग्रहन की अवधी का पूरा समय गोरफ पूर उत्तर प्रदेश के अस्थानिय समयानुसार बताया जा रहा है चंद ग्रहन हो या सूर ग्रहन एक सवाल हमेशा जेहन में आता है कि ग्रहन के दिन क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए सरपुर्थम और सबसे महत्पूर बात यह है कि ग्रहन के समय बुजुर्ग, रोगी एवं बच्चों को छोड़ कर घर के बाकी सदस भोजन ना करें तो अच्छा है गर्वती इस्त्रियों को ग्रहन में घर के अंदर ही रहने की सलाह दी जाती है बाहर के वातावर्ण में नकारात्म पूर्जा का संचार बना रहता है इसलिए घर के अंदर नहें और अपने इश्ट देव से सम्मंदित मंत्रों का मानसिक जब करते रहे जिसके आसपास सकारात्म पूर्जा का संचार होता रहेगा ग्रहन के दिन कोई भी सुखकार्य वर्जित है साथ ही साथ अपने मन में दुर्भावनाव को नापन अपने दे इस दिन ब्रह्मचर्य का पालन करें और अपने आराथ देव का मानसिक जब करते रहे जिन जातकों की कुंडली में साथे साती या धाया का प्रभाव चल रहे वे हनमान चालीसा या सुंदर कांड का पाठ अवश्य करें जिन जातकों की कुंडली में काल सर्फ योग है ऐसे जातक ओम नमाशिवाय का मानसिक जब ग्रहन के दौरान करते रहे चंद्रहन के द्रिशे को अपने सीधी आखों से ना देखे थाली में पानी भर कर उसमें चंद्रमा के प्रत्विंद को देखा जा सकता है मेश राशी के जातकों के लिए स्वास संबंधी उतार चढ़ाव लगा रहेगा आलस और सुस्ति महसूस होगी ब्यावसाइक जायित की पूर्थी होगी और कारे छेत में उत्साह जना की स्थिती बनी गहेगी पारीवारिक प्रेरना मिलती रहेगी मगर सुख शान्ती में कमी महसूस होगी विवेचनात्मक कारियों में पत्नी की सलाह लावदायक सिद्ध होगी अधिकारियों वो शासन सत्ता का सहयोग बना रहेगा माता के स्वास्त की चिंता और मानसिक उतार चड़ाव भी संभावित है साथ ही साथ अपने सामान के प्रति सचेत्र है चोरी होने या गायब होने का अंदेशा बनता है शिक्षा प्रत योगिता में सफलता मिलेगी वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा और देव दर्शन के योग बनते हैं ब्रिश राश के जातकों के प्रभावशाली ब्यक्तित और बौधिक छमता में ब्रिध्धी होगी और कारिक्षेत्र में उसका निवेश अपने बुद्धी का उसल से सफलता दायक सिद्धोगा मगर कुछ कामों में संघर्ष की इस्तिती बनी रहेगी आप साहस और धैरे के साथ उसका निव्टारा भी समय रहते कर लेंगे योजनाव में विवाद की इस्तिती या रुकावट संभावित है नीजी मामलों में भी तनाव पैदा हो सकता है निध्यातियों के लिए आज का दिन सामानी रहेगा अपने प्रयास जारी रखे, पत्नी के स्वास पर भी ध्यान देना चाहिए नीजी समंधों में मानसिक दबाव और छोटी यात्रा या प्रवास की स्थिती संभावित है और वाहन सावधानी से चलाए मित्वन रासे वाले जात्कों को कारिच शेतर की ब्यस्तता बनी रहेगी नई कार योजनाओं के प्रस्ताव मिलेंगे मगर सकारात्मक सोच और सक्रियता प्रवावित हो सकती है कुछ योजनाओं को कारी रूप में परिवर्टित कर सकते हैं साजेदारी के कामों में भी लाव संभव है मगर गती धीमी रहेगी वाणी की मिर्दूलता बनाए रखे नीजी वा रिष्तेदारों के बीच तनाव पूर्ण स्थिती संभावित है पारिवारिक पिरणा मिलती रहेगी और आर्थिक वक्ष मजबूत रहेगा विद्याथियों के लिए आज का दिन अनकूल है नपरी करने वाले गगती रहात महसूस करेंगे हर काम आसानी से संभण होगा और वयवाहिक प्रयास पलिभूत होगे करकरासि के जात्कों को कारे छेत से संतुष्टी मिलेगी और मन मताविक काम होते जाएंगे अधिकारियों का सहयोग और सानिध्य बरकरार रहेगा और सकारात्मक फेरणा मिलती जाएगी मगर मन में उठवा है नकारात्मक विचारों से दूर रहे वाद विवाद को टालना उचित होगा आर्थिक लाव मिलता जाएगा और साज्येदारी सफल रहेगी विद्यातियों के लिए आज का दिन सामाने रहेगा भावनात्मक लगाव और मानसिक सम्वेदना बढ़ी रहेगी संतान के प्रतिचिंता का माहौल और पारिवारिक सदस्यों के स्वास पर ध्यान देना चाहिए साथ ही वाहन सावधानी से चलाएग सिंग राशी के जातक अपने खान पान पर विशेश ध्यान दें पेट संबंधी जटिलताएं बढ़ सकती हैं आपका उर्जा अस्तर और सक्रियता बनी रहेगी मगर आत्मिश्वास में उतार चड़ाव संभावित है नई कार्योजनाओं की पहल जारी रहेगी और कार्य छेत्र का बिस्तार होगा आर्थिक मामलों में नए निवेश का योग बना हुआ है सनी चंद्रमा के यूती और चंद्रमा का सुक्र के नक्षत्र में होने से सक्रियता प्रभावित होगी विद्याठ्यों को मेहनत अधिक करनी पड़ेगी नायाले या वाद विवाद संभन्धित मामलों में अनकूलता मिलेगी वयवाहि प्रयास सार्थक होंगे और पारिवारी प्रतिष्ठा में बृद्धी होगी मगर मन दुस्चिंताओं से भरा रहेगा साउधानी अपयक्षित है कन्यारासि के जात्कों के लिए आर्थिक लाव के कई नए औसर सामने आएंगे कारिच छेत्र में निवेस का योग बना हुआ है जो की लावदायक होगा नई कार योजनाओं में सफलता मिलेगी और आपका बुद्धि कोशल लावदायक छेत्र में ले जाएगा मित्रों और संबंधियों का सहियोग आपके लिए लावदायक होगा वयवाहिक योजनाओं फलिभूत होंगी और सामाजिक प्रतिष्ठा में बृद्धि होगी स्वास्त के प्रतिध्यान रखना होगा सांसों से और पेट से संबंधित जटिलताएं संभावित है चंद्रमा सुक्र के नक्षत्र में हैं भाग यवस काम अच्छे होंगे तुला रासी के जात्कों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा नेत्रित करने की छमता बिक्सित होगी सकारातमा प्रेणा मिलती रहेगी और कारेचेतर में विस्तार की प्रवरित्ती बनेगी नई काड़ योजनाओं के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा साजेदारी के कामों में सफलता मिलेगी और सरकारी कामकाज पूरे होंगे आर्थिक प्वक्ष में सहयोधरों से सहयोग मिलेगा और रुके हुए काम संपन होंगे अध्यान अभ्यापन के लिए समय अनकूल है रुके हुए या विवादित मामले भी सुलज सकते हैं उचित समय का इंतियार करें और पिता के स्वास्त के प्रती सचेत रहें बिष्चे करास के जात्कों के लिए कारिच्षत में विश्तार होगा और प्रतीयोगी भावना विक्सित होगी मगर नकारात्मक सोच संभावित है सनी चंदर्मा की यूती वाणी भाव में है नकारात्मक सोच के लिए प्रेरणा पहले मिलेगी हलां कि कारिछेत की निरंतरता बनी रहेगी और आर्थिक लाव के कई आउसर सामने आएंगे मगर कुछ उदेशों की पूर्ती में बैवधान भी हो सकते हैं हलां कि नीजी संबंद प्रगाड होंगे और साजेदारी लावधायक रहेगी संतान संबंदी चिंता अभी पनी रहेगी विद्याथियों के लिए आज का दिन सामाने रहेगा और अपने स्वास पर विशेश ध्यान देना चाहिए धनुराश के जात्कों की शारीरिक उर्जा और मानसिक सक्रगिता बनी रहेगी और दिढ़ इच्छा सक्दी और आत्मिश्वास से हर काम पूरे होंगे वाडी में मधूरता कायम रखें नविन का रिवजनाव में इस्तिर्ता बनी रहेगी मकर राशी के जात्कों को नीजी मामलों में जटिलताएं संभावित हैं मानसिक उतेजना और अंतरदंद आज के दिन ज्यादा रहेगा ब्यर्थ की भागदोड़, अनावसक यात्रा और अपबै का संकेत भी मिलता है हाला कि परिष्टितियों को ध्यान में रखते हुए आप अपनी योजनाओं को कुशलता से नियंतित करते रहेंगे सासर सब्ता बाधिकारियों का सहयोग बना रहेगा आर्थिक पक्ष सामान रहेगा, अध्यान ध्यापन में परिष्णम आवसक है पारिवारिक तालमेल में कमी और नीजी संबंधों में तनाव महसूस होगा और वाहन सावधानी से चलाएं कुमबर आशिके जात्कों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा सकारात्मक प्रयासों में तेजी आएगी और पारिवारिक सहयोग में बिध्धी होगी आठिक लाबमन मुताविक बना रहेगा पहले की रूकी हुई योजनाओं को लागू करने में मदद मिलेगी विवाधित योजनाओं में समझोता करना लाबदायक रहेगा नीजी संबंध प्रगार होंगे धार्मिक भावना बलवती रहेगी सामाजिक व्यस्ता बढ़ी रहेगी और पारिवारिक सुख सवार्द में बिध्धी होगी और स्वास संबंधी मामलों में आवस्यक साउधानी बनाए रखे मीन राशी के जात्कों को आज के दिन मानसिक चिंता और मन का अंतरदन धावी रहेगा बुद्ध राहू सूरे की यूती और सनी चंद्रमा के प्रभाव से कारी वजनाव के निरने लेने में उतार चड़ाव की इस्थिती बनेगी उत्साह और आत्मिश्वास में कमी महसूस होगी मगर अपनी रुकी हुई वजनाव को चालू करें संघर्स और मेहनत करने की प्रभृत्ती बनाए रखें सफल रहेंगे संतान के प्रतिचिंता बनी रहेगी हाला के यार्थिक सहयोग मिलता रहेगा और आपके आवर्ष्टर काम रुकने नहीं पाएंगे और नीजी संबंधों में ध्यान रखना चाहिए आज के लिए वस इतना ही कल फिर में लेंगे ओम नमाशिवाए